तो मेरी आवाद जहां तक पहुँच रही है इस मुंबई के महारास्ट्रा के अलग-अलग कोने से आये हुए आप तमाम कॉंग्रेस के कारिकरताओं का आदरनिया बुजर्गों का नौजवान साथियों का माताओं बहनों का खेती करके, किसानी करके, दुकान चला करके, ब्यापार करके, नौकरी करके, मेहनत मजदूरी करके अपने पडिवार का भरन पोशन करने वाले आप तमाम मेहनत का सावाम का क्रांतिकारी इस्तक्बाल करता हूँ आपका हारदी कभिनंदन करता हूँ दोस्तों मैं आपसे दो-चार बातें कहूंगा क्योंकि यह मौका है पार्टी के अस्थापना दिवसका भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस के अस्थापना दिवसका उससे पहले मैं मंच पे मौजूद अपने सभी आदर्निय नेताओं का और मैं खास करके जिसान को धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि जिसान भाई मेरे से पहले आये और सभी नेताओं का नाम ले करके स्वागत कर दिया है तो मैं इकठे आप तमाम लोगों को शुक्रिया अदा करता हूँ आपको धन्यवाद करता हूँ और मैं विशेश रूप से धन्यवाद करना चाहता हूँ मौंबई कॉंग्रेस के हमारे तमाम पदाधिकारियों का कि इस खास मौके पर उन्होंने मुंबई आने का मौका दिया है क्योंकि हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे तो इतिहास की किताब में पढ़ाया जाता था कि 28 दिसंबर को 1885 में उस समय बंबई कहा जाता था बंबई में 72 बहत्तर डेलिगेट्स आये थे पहला पार्टी अधिवेशन में भारतिय राश्ट्य पे पहले अधिवेशन में 72 लोग आये थे उन्ली 72 और इसी सहर से भारतिय राश्ट्य कॉंग्रेस इस देश के इतिहास में अपना योगदान शुरू की और मैं इस बात को दावे के साथ कह सकता हूँ कि आधुनिक भारत का आधार अगर कोई पार्टी है तो उस पार्टी का नाम भारतिय रास्ट्रिय कॉंग्रेस है आज जब मैं अपने देश भर के जुजहारू कार्यकरताओं को पार्टी अस्थापना दिवस की अपने देश बासियों को पार्टी अस्थापना दिवस की बधाईयां दे रहा था तो मेरा भाजपा का एक दोस्त हमको बोला कि भाई इस पार्टी को तो A.O. Hume ने बनाया था हमने कहा सुनो न तुम्हारे घर्म में जो बल्ब जलता है न उसको भी किसी अंग्रेज बनाया है फोड के फिक दोस्त को मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहता हूँ और ये एक-एक कारकरताओं को जानने के लिए जरूरी है कि विग्यान का कोई देश नहीं होता है विग्यान और देश सारुभावमिक होता है वर्ल्ड वाइड होता है इस बात को याद रखिएगा और जो 1885 में पार्टी बनी उस पार्टी को नया स्वरूप और नया कलेवर अगर किसी ने दिया तो 1920 के बाद उस महान इंसान का नाम महात्मा गांधिया इस बात को याद रखिएगा और आज हम जिस बार्टीय राष्ट्य कोंग्रेस का जंडा बुलंद कर रहे हैं जिसके बारे में हमारे युवा आमदार जीसान ने कहा वो बार्टीय राष्ट्य कोंग्रेस महात्मा गांधि के विचारों पर चलने वाली कोंग्रेस है जो कहते थे रघुपती राघव राजा राम पतीत पावन सीता राम इश्वर अल्ला तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान और हमको गर्व है इस बात का कि 1885 मेंबरी भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस 1920 में महात्मा गांधी के नेत्रित में बंडित जवाहलान नहरू के नेत्रित में मौलाना अबुलकलाम आजाद के नेत्रित में और सरेज निनाइडियू के नेत्रित में सरदार बल्ला भाई पटेल के नेत्रित में सुवास चंदर बोस के नेत्रित में वो पार्टी पूर्ण स्वराज का मांग करती है और वो कहती है आधी अधूरी आजादी नहीं चाहिए आजादी चाहिए तो पूरी आजादी चाहिए और हमें गर्व है कि वही भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस 15 अगस्त 1947 को देश को अंग्रेजों से आजाद कराती है और देश जब अंग्रेजों रहे थे इस बात को भी याद रखिएगा इस देश के लोग रो रहे थे क्योंकि उस वक्त भी वही राजनीती हुई जिस राजनीती को हम 2014 से इस देश में देख रहे हैं वही राजनीती हुई जो 2014 से आपके वाटसेप पे आ रहा है एक तरफ मुस्लिम लीग थी और मुस्लिम लीग के नेताओं ने कहा कि दो अलग अलग धर्म के लोग इस देश में एक साथ नहीं रह सकते हैं दूसरी तरफ हिंदू महासभा थी जिसने कहा कि दो अलग अलग धर्म के लोग साथ में नहीं रह सकते हैं लेकिन इतिहास याद रखिएगा बरे शर्म की बात है कि कारकरताओं को याद रखने की जरूरत है कि जो आजादी 15 अगस Marina इस देश को भारतिया राष्टिये कॉंगरेस ने दिलाया है उस आजादी को अगर कोई बचा सकता है जिस सपने को महात्मा गांधी ने इस देश में देखा है उस सपने को अगर कोई बचा सकता है तो उस पार्टी का नाम भारत ये रास्ट ये कॉंग्रेस है और उस नेता का नाम राहुल गंधिये इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा जब मैं छोटा था तो मैं अपनी दादी से सवाल पूछता था कि दादी ये बताओ आजादी प्राप्त करने से कम नहीं होता है इस बात को याद रखना जो साधारन लोग होते हैं अपने रोजी रोटी के लिए संघर्ष कर रहे होते हैं अपने रोजी रोटी के लिए संघर्ष कर रहे होते हैं लेकिन देश जब परिवर्तन की ओर उनमुख हो देश में जब कोई बदला हो रहा हो तो उस बदलाओं में सामिल होना स्वभाग की बात होती है मैं अपने सेवादल के कुछ साथियों को यहां खड़ा देख रहा हूँ आप लोग भारत जोरो यात्रा में सामिल हुए हैं यह सिर्फ बरतमान की बात नहीं है यह यह इतिहास है और यह इस देश का भविस तैकरने वाला इस बात को याद रखिएगा इस बात में कोई दो अपस में उनकी पहचान के आधार पर लड़ा रहे हैं एक वो है जो इस देश के लोगों का रोजी रोटी छीन करके अपने दोस्तों की तिजोरियों में भर रहे हैं दूसरी तरफ भारतिय रास्ट्रिय कॉंग्रेस है जिसको इस देश के लोगों को जोर करके रखना है उन ही है इस बात का हमको शंघर्स करना पड़ेगा इसलिए जब आज हमारे सामने दो तरह की विचार है एक तरफ वो लोग हैं जो नफरत की भाषा बोल रहे हैं तो दूसरी तरफ हम तमाम जुठोकर के रहने की जरूरत है और आप लोगों ने दिखा होगा एक सांसद है भोपाल की सुना एक नहीं सुना है मैं उनको साधवी नहीं बोलता हूँ क्योंकि साधवी की भाषा में न हिंसा नहीं होती है जो सन्यासी होता है वो नफरत की बात नहीं करता है जो सन्यासी हो उन्होंने हिंसा की बात की तो मुझे इसमें एक एक साजिस दिखाई देता है साजिस जानते हैं क्या है वो सांसद महोधिया एक्चछली जैय सहा के पापा का मजाक उड़ा रहे थे जया साह के पापा का मजाक कैसे उड़ा रहे थे देश का ग्रीमंत्री कौन है अमिज साह है न तो कानून वेवस्था का पालन करना किसका काम है अमिज साह का तो साध भी ये कह रही थी कि अमिज साह निकम्मा है इसलिए अपने घर में चाकु तेज कर लिए यही कह रही थी न उस बयान का यह भी मतलब तो निकाला जा सकता है कि आप इस देश के बहु संखकों को डरा रहे हैं और आप यह बता रहे हैं कि जैसाह का पपा किसी काम का नहीं है इसलिए अपने घर में चाकू तेज कर लीजिए यह बात आपको ठीक लगती है यहाँ पुलिस के लोग बर्दी पहन करके खरे हैं क्या मैडम हम ही लोग चाकू तेज करने ता आप लोग क्या किजिएगा उत्तर परदेश पुलिस की तरह मूं सही ठाइठाइगा क्या किजिएगा बताइए बताईए इस देश की सिकुरिटी फोर्सेज क्या करेगी बताईए इस देश की पुलिस क्या करेगी बताईए इस देश की नयपालिका क्या करेगी बताईए इस देश की अदालतों में क्या होगा बताईए इस देश में कानून बिवस्था का क्या होगा अगर हमको अपने घर में चाकू तेज करना है तो फिर ग्री मंत्री किस लिए है अपने बेटा को BCCI का सेक्रेटरी बनाने के लिए किस लिए है गिरिह मंत्री किस लिए है रक्षा मंत्री इस सवाल को अपने मन में पूछे और इस सवाल को जब आप अपने मन में पूछेंगे तब आपको समझ में आएगा कि ये नफरत की भासा क्यों बोली जाती है ये नफरत की भासा इसलिए बोली जाती है ताकि हम आपस में लडने लगें और जब हम आपस में लडने लगेंगे तो हमारा railway बेच करके अपने दोस्त की तिजोरी में साहब पहुचा देंगे साहब ने कहा कि हम ट्रेन के डब्बे में चाय बेचते थे गुरू हम आपको चाई बेचते हुए तो नहीं देखे हैं लेकिन रेलवे बेचते हुए आपको देख रहे हैं गुरू हम आपको चाई बेचते हुए तो नहीं देखे हैं लेकिन BSNL बेचते हुए देख रहे हैं गुरू हम आपको चाय बेचते हुए नहीं देखें हैं लेकिन LIC बेचते हुए देख रहे हैं देख रहे हैं और अगर कोई चाय बेचने वाला होता तो दूद का दम बढ़ाता क्या मैं मोदी जी की तरफ पूछूं क्या अगर कोई चाय बेचने वाला देश का प्रधान मंत्री होता तो जब नया साल आने वाला है तो दो रुपईया दूद महंगा किया जाता क्या दूद से इनका नाता नहीं है चीनियों से जरूर है दूद से नाता हो नहो चीनी से जरूर है और ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई हमारे यहां आ गया गलत किया पूरी तरीके से भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस चाइना का बिरोज करती है उसकी निंदा करती है कि चाइना को कोई अधिकार नहीं को हमारी सेमा में सीमा में घुसे और अगर घुसेंगे तो हमको अपने देश के जबानों पे भडोसा है हमारे घर में लोग फोज की नौकरी करते हैं इसलिए हमको पता है अरे जूता नहीं भी होगा ना तो हौसलों से उनका मुकाबला करेंगे यह बात हम जानते हैं लेकिन कुछ निकम में लोग हैं कि बरी चालाकी से बरी चालाकी से बर्दी के पीछे छुप जाते हैं कभी बर्दी को बदनाम कर देते हैं कभी बर्दी के पीछे छुप जाते हैं जब प्रग्या बोल रही थी चाकू तेज कर लीजिये तब बर्दी को बदनाम कर रही थी पुलिस वालों का मजागुरा रही थी और जब सरकार से सवाल पूछा गया तो बर्दी के पीछे छुप गए तो मैं उनसे कहना चाहता हूं कि विपक्च होने के नाते हम सरकार से सव सवाल पूछते हैं और सरकार से सवाल पूछना सेना का अपमान करना नहीं होता है सरकार ये जवाब दे कि परधान मंत्री जब कहते हैं कि ना कोई आया था ना कोई आया है तो हमारे जवान घायल कैसे हुए इस सवाल का जवाव रख्षा मंत्री को देना चाहिए दोस्तों हमें गंभीर परिस्थिती से गुजर रहे हैं इसी लिए भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस जिस तरीके से मजबूत विपक्ष की भूमी का निभा रही है हमारे एक-एक कारिकर्ताओं को इस देश के एक-एक घर तक पहुचना परेगा और जो हमारी विचारधारा है का दुखदर्द क्या है दुखदर्द यह है कि जीएस्ट और नोट बंदी के चलते इस देश के व्यापार को तवाह कर दिया गया दुखदर्द यह है कि सौमें से 45 लोग बेरोजगार होकर के घूम रहे हैं दर्द यह है कि हर 15 मिनट में हमारी किसी महिला के साथ कोई अत् या चार हो रहा है दर्द ये है कि दिन भर ये साहब क्या भाऊ लाठी ले करके ड्यूटी करते हैं बुरहपा में पेंसन नहीं मिलेगा तो आपको सुरक्षा मिलेगी दर्द ये है कि जो लोग अपनी पूरी जिन्दगी लगा देते हैं सरकार की नौकरी करने के लिए उनका पेंसन बंद कर दिया गया है यह इस देश का बुनियादी सवाल है इस देश का बुनियादी सवाल रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिख्छा, स्वात, सरक, बिजली पानी का सवाल है इसलिए हम आपसे यह आंतिम आगरह करना चाहते हैं कि जब तक भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस है तब तक इस देश के उपर गोट से की विचारधारा नहीं थोपी जा सकती है इनसान को इनसान से नहीं लड़ाया जा सकता है इनसान को इनसान से नहीं बाटा जा सकता है इसलिए हमको अपने देश के बुनियादी सवालों पे बात करना है और बुनियादी सवाल पे बात हो इसके लिए जरूरी है कि नफरत की भाषा जो बोलने वाले लोग हैं हम उनके साथ नहीं खड़े होंगे समाज को जो बांटने वाले लोग हैं हम उनके साथ नहीं खड़े होंगे इसलिए हम आपसे आगरह करते हैं कि WhatsApp मेसेज पे मत जाईए टीवी जो आपको दिन रात दिखाता है उस पे भरोसा मत कीजिए सच्चाई ये है कि सरकार कुछ भी भासन दे दे महंगाई से इस देश की अर्थ विवस्था की कमर तूट रही है सच्चाई ये है कि नौकरियों के नहीं चलते अकेले रेलवे में धाई लाख पोस्ट खाली है नौकरियों में भरतियां नहीं होने के चलते नौजवानों के सपने तूट रहे हैं जी एस्टी और नौट बंडी के चलते बैपारियों की कमर तूट रही है यह जो देश का सपना तूट रहा है उस तूटे हुए सपने को जोरने का नाम है भारत जोरो यात्रा है इस बात को याद रखिएगा और यह भारत जोरो यात्रा अपने मुहीम में सफल होगा जब हम भारतिय राष्टिय कॉंग्रिस के एक एक कारिकरता जो भारत्य राष्ट्य कॉंग्रेस ने हमको आजादी दिलाई है उस आजादी को बचाने के लिए संघर्सरत रहतेंगे हमको ये याद रखना परेगा कि डक्टर बाबा साथ भीमरा अंबेदकर ने हमको बराबरी का संबिधान दिया है और यह जो बराबरी का संबिधान है जब तक यह संबिधान जिंदा रहेगा तब तक हिंदु और मुसल्मान को आपस में कोई लड़ा नहीं सकता है इस देश को कोई मिटा नहीं सकता इस बात को याद रखिएगा इसलिए संबिधान की रख्छा करने के लिए बारते राष्टे कॉंग्रेस के विचारों को जनता के बीच में लेकर जाने के लिए और जनता के जो सवाल है रोजी रोटी कप्रा मकान का सवाल उस पर इमानदारी से लरने के लिए मैं आप तमाम लोगों को बधाई देता हूँ शुक्रिया देता हूँ और एक बार फिर से आप सब लोग पार्टी अस्थापना दिवस में सामिल हुए इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद के लिए बात को खत्म करूँगा शुक्रिया इनकलाब जिन्दाबाद जै हिंद जै महाराश्ट्राव